Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और cylindrical vessel open at the top has diameter twenty centimetre. तो इस वेसल का जो ऊपर यहाँ पर जो टॉप पर क्या है ओपन है, इसका Base का जो diameter दे दिया है वो दे दिया है ट्वेंटी centimetre, height दे दिया है fourteen centimetre. Find the cost of tin plating it on the inside at the rate of fifty paise per hundred square centimetre. तो जब इसका दे दिया है बे diameter का लेंथ और फोर्टीन centimetre height, और बोल रहा है कि कॉस्ट क्या होगा tin-plating करने का। तो tin-plating का मतलब क्या होता है? tin-plating का मतलब, मतलब होता है कि पेंट करना। ये एक प्रोसेस है पेंट करने का, ठीक है। तो टीन एक होता है ना, टीन उसके उसको पिघला कर क्या करते हैं, पेंट कर देते हैं उसको, तो उसको tin-plating बोलते हैं। अच्छा, तो tin-plating करने के लिए अंदर से करना है, अंदर वाले Surface को पूरा कंप्लीट। और उसमें बोला है कि ये जो वेसल है वो क्या है, ओपन है एट the top, ऊपर जो है ओपन है, ऊपर खाली है, तो वहाँ पर पेंटिंग तो होगी नहीं। पेंटिंग कहाँ पे होगा, जो Base एरिया है यहाँ पर होगा, Base एरिया पर, और जो आपका curved surface है यहाँ पर उस पर होगा, जो ये curved surface है वहाँ पे होगा पेंटिंग, ठीक है। केवल यही दोनों पे हो सकता है। तो अब जो है इन दोनों की ही एरिया निकाल करके हम क्या करेंगे, यदि रेट्स में रेट में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा cost, cost of tin plating. मतलब कि यहाँ पर देखिए जो रेट दिया हुआ है कैसे दिया हुआ है, यहाँ बोला है कि फिफ्टी पैसे लग रहे हैं हंड्रेड centimetre स्क्वायर, ठीक है, हंड्रेड centimetre स्क्वायर का एरिया का जो टिन प्लेट करने का जो कॉस्ट लग रहा है वो लग रहा है फिफ्टी पैसे। तो बताइए कि टोटल कॉस्ट कितना होगा यदि हम इसका इनर Surface का पेंट कर रहे हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। पहले हम निकालेंगे यहाँ पर surface area inside the cylindrical vessel, surface area inside inside the cylindrical vessel is equal to क्या हो जाएगा, इसमें लिखेंगे area of the bottom, area of the bottom base, bottom surface लिख सकते हैं, bottom surface plus curved surface area, curved surface area. Okay, तो अब यहाँ पर हमारा है area of the bottom surface. तो बॉटम क्या है, सर्कुलर होता है, तो इसका होता है pi r square plus curved surface area क्या होगा, two pi r h, two pi r h. अब यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए पाई की वैल्यू कितना होती है, twenty two upon seven multiplied by r square. R की वैल्यू क्या निकलेगा, देखिए यहाँ पे डायमीटर दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो यहाँ पर Radius हो जाएगा ट्वेंटी अपान टू, मतलब कि हो जाएगा टेन सेंटीमीटर, ठीक है। तो टेन सेंटीमीटर आ गया Radius. अब यहाँ पर Radius मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। आर स्क्वायर मतलब क्या हो गया, hundred plus two into pi की वैल्यू फिर से रखिए twenty two by seven into r, radius की वैल्यू कितना हुआ टेन इंटू एच, एच कितना है यहाँ पर फोर्टीन। ये अब यहाँ सॉल्व करते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा twenty two hundred upon seven plus यहाँ मिलेगा सेवन वन जा सेवन और एक आ जाएगा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन और मल्टीप्लाई कर देंगे तो देखिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू में तो मिलेगा forty four and forty four two जा एटी एट, लिख देंगे एटी एट और एक जीरो यहाँ पर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आ जाएगा, होल अपान कुछ नहीं आएगा, बस इतना ही आएगा eight hundred eighty, eight hundred eighty. अब यहाँ सेवन से डिवाइड कर देते हैं, इसमें क्या मिलेगा, डेसिमल कुछ मिलेगा, तो सेवन से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा, देखिए जब भी डिवाइड करेंगे सेवन से तो यहाँ पर केवल हम दो डेसिमल प्लेस तक, या खैर अभी हम सोच रहे हैं कि यहाँ पर मल्टीप्लाई ना करें, ठीक है, मतलब केवल यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें सेवन से इधर, तो क्या मिल जाएगा यहाँ पर two hundred, twenty two hundred plus seven से इधर मल्टीप्लाई करिए, मतलब एलसीएम ले लीजिए, ठीक है, एलसीएम ले लीजिए सेवन, सेवन हो जाए सेवन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू हंड्रेड में तो इतना ही आएगा, प्लस वन से डिवाइड करेंगे सेवन में तो सेवन आएगा, सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे एट हंड्रेड एट्टी में तो कितना आएगा, सेवन जा जीरो, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स का six, five carry over and seven eight जा fifty six, fifty six and five sixty one, sixty one इतना आ गया। इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो मिलेगा आपको जीरो का जीरो, जीरो और जीरो जो ऐड करेंगे जीरो आएगा, सिक्स एंड जीरो सिक्स ही आएगा, फिर आएगा वन प्लस टू थ्री, फिर six and two eight whole upon seven. अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, सेवन वन जा सेवन और ये पूरा कटेगा तो सेवन वन जा सेवन, एक बार गया सेवन वन जा सेवन, कितना बचा यहाँ पर वन बचा, और वन और ये आगे वाला तेरह मिलकर कितना होगा थर्टीन हो गया, थर्टीन मिल जाएंगे सेवन जा सेवन एक बार फिर जाएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद ओके सेवन सेवन हो गया, कितना बचा तो थ्री और थ्री, सॉरी हाँ थ्री और थ्री सिक्स हो गया, सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। अब अब सिक्स बचा तो ये हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, तो सेवन नाइन जा थर्टी सिक्स होता है, सेवन नाइन जा थर्टी सिक्स, सेवन नाइन जा सॉरी सिक्सटी थ्री होता है, तो थ्री बचेगा अब यहाँ पर थर्टी हो जाएगा। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट हो जाएगा, टू बचा, टू बचा तो डेसिमल बढ़ाएंगे अब, ये हो जाएगा ट्वेंटी, सेवन टू जा क्या होगा फोर्टीन हो जाएगा, फिर माइनस करेंगे तो मिलेगा हमें सिक्स, सिक्सटी हो गया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स होगा तो फिर क्या हो जाएगा अब यहाँ पे फिफ्टी सिक्स यदि होगा, फिफ्टी सिक्स यदि होगा तो मिल जाएगा फोर, फोर्टी हो जाएगा फिर से, और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर मिल जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी में करेंगे तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, मतलब ऐसे करके मिलता रहेगा। तो खैर हम मल्टीप्लाई नहीं करने वाले बार बार रिपीट करके, तो बस इतना ही रहने दीजिए। डेसिमल के चार पॉइंट्स तक हम कर लिए हैं तो इतना तक ही रहने देते हैं। अब क्या करना है, हमें सॉल्व करना है यहाँ पर इस तरीके से। इतना क्या आ गया centimetre स्क्वायर, ठीक है, ये क्या आया है एरिया ऑफ इनर Surface. अब करना क्या है, हमें निकालना है cost. So cost of tin plating, tin plating is equal to क्या हो जाएगा, uh, अच्छा यहाँ पर थोड़ा अलग तरह से करना पड़ेगा आपको। दिया क्या है इसमें, दिया है कि cost of tin plating hundred centimetre square of area equal to दिया हुआ है कितना, फिफ्टी पैसे। अच्छा फिफ्टी पैसे दिया हुआ है मतलब क्या कर सकते हैं इसको, फिफ्टी अपन हंड्रेड करके रुपीज में कन्वर्ट कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, मतलब कि वन अपान टू रुपीज आएगा यहाँ पे। अच्छा ठीक है, तो cost of tin plating hundred centimetre square equal इतना हो गया वन बाई टू रुपीज़। तो अब निकाल लेंगे cost of tin plating one centimetre square of area equal to क्या हो जाएगा, हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो वन अपान टू में भी डिवाइड करेंगे हंड्रेड से तो मिल जाएगा आपको one upon two hundred rupees. तो वन centimetre स्क्वायर एरिया को टिन प्लेट करने में one upon two hundred rupees लग रहा है। तो अब निकालना है final answer, cost of tin plating कितना, इतना centimetre स्क्वायर एरिया कितना लगेगा, तो यहाँ लिख देंगे eleven hundred ninety four point two eight five seven dot dot कुछ रहेगा, तो खैर डॉट डॉट को तो बात नहीं करने अभी। इतना ऑफ एरिया इसको कितना हो जाएगा, Eleven hundred ninety four point two eight five seven upon two hundred, इसका हमें निकालना है। तो अब करना क्या है, टू से कटा दीजिए पहले, तो टू वन जा टू, ये हंड्रेड हो जाएगा, और टू से पूरा कटेगा तो क्या मिलेगा, टू फाइव जा टेन, टू फाइव टेन हो जाएगा, वन बचा कितना हो जाएगा, वन बचा तो ये नाइनटीन हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन होता है, टू नाइन जा एटीन हो जाएगा, वन बचा फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन, फिर पॉइंट डेसिमल यहाँ बचा हुआ है, डेसिमल रखेंगे, फिर टू वन जा टू, टू फोर जा एट, यहाँ पे मिल जाएगा टू टू जा टू टू जा फोर और टू टू जा फोर, वन बचा सेवनटीन हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन, और डट डट ऐसे आता रहेगा, ठीक है। तो हम इतना ही रहने देते हैं। अब इतना करने के बाद इतना हो जाएगा, मतलब आ जाएगा आपको five hundred ninety seven point one four two eight whole upon hundred. ये क्या आ जाएगा, इतना इतना आ जाएगा रुपीज़ में। तो हम इसको क्या मतलब कर सकते हैं, देखिए हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, ये जो डेसिमल है वो दो प्लेस एक यहाँ यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। मतलब कि इसको लिख सकते हैं हम five point nine seven one four two eight rupees. लेकिन इतना डेसिमल तक हम नहीं रखेंगे, इसका आंसर जो है केवल दो प्लेस, दो डेसिमल प्लेस तक ही रखते हैं। तो दो डेसिमल प्लेस तक रखना है तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस वन के आगे जो यहाँ इतना जो टर्म दिया हुआ है इसको हम रिमूव कर देंगे और केवल आ जाएगा आंसर आपका five point nine seven, five point nine seven. देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्या है, वन है, वन है मतलब कि फाइव से कम है, फाइव से यदि लेस रहेगा तो सेवन में कोई चेंज नहीं होगा, आप वैसे ही रख देंगे यहाँ पर। लेकिन यदि वन की जगह पे यहाँ पे होता एट या फिर फाइव से कोई भी नंबर होता ज़्यादा, मतलब कि फाइव होता, सिक्स होता, सेवन होता, एट होता वन की जगह पे, इसकी जगह पे, तो हम जब इसको राउंडिंग ऑफ करते तो सेवन की जगह पर एट लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हमारा जो फाइनल आंसर है five point nine seven rupees total, इतना ही रुपीज़ लगेगा इस टोटल, इस सिलेंड्रिकल वेसल को क्या करने में, tin-plating करने में। Thank you so much for watching, bye.